रूस और युक्रेन के बीच का ये युद जितना पुराना होता जा रहा है उतना ही खतरनाग भी हो रहा है। थ्यारों की कमी के साथ साथ अब सैनिकों की कमी ने युक्रेन की मुश्किले काफी बढ़ा दी है। इस बीच न्युयोच टाइम्स की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि युक्रेन रूसी मिसाइलों को रोकने में तेजी से विफल हो रहा है। युक्रेनी सेना ने दावा किया है कि हाल ही में एक महीने में युक्रेन ने सैक्डो रूसी मिसाइलों का सामना किया है इससे युक्रेन के एर डिफेंस सिस्टम का भंडार खाली हो गया है हाला कि कीव ने पिछले साल मई में 80 फीजदी से ज्यादा मिसाइलों को रोकने का खुलासा किया था जो कि हालिया महिने में आधे से भी कम पर पहुँच गया है यानि कि करीब 30 फीजदी जो युकरेन के लिए बिलकुल भी अच्छे संकेत नहीं दे रहा है पिछले 6 महीने में युकरेन ने लगभग 46 फीजदी रूसी मिसाइलों को रोका जो उससे पिछले 6 महीने में 73 फीजदी था एक आंकड़े के मताबिक कम लागत वाले इरान के शहीद ड्रोन्स को रूस अक्सर युकरेन के एर डिफेंस सिस्टम पर हावी होने के लिए एक साथ लॉंच करता है इसकी सक्सेस रेट की बात करें तो युकरेन महज 200 ड्रोन्स को ही इंटरसेप्ट करने में सफल रहा है जबकि 400 ड्रोन्स युकरेन में तबाही मचाते दिखे बताया जा रहा है कि पिछले 6 महीनों में रूस ने युकरेन पर करीब 45 फीजदी ज्यादा ड्रोन्स और मिसाइले दागी है इतना ही नहीं युकरेन की प्रमुख बुनियादे धाचे की रक्षा करने की शमता भी काफी कम होती जा रही है यही वज़ा है कि रूसी हमलों से युकरेन के शहर दर शहर अंधेरे में डूपते जा रहे हैं रूसी हवाई हमलों ने महतुपून युकरेनी हतियार कारखानों और रेलवे पर हमला किया है जो मोर्चों पर सप्लाई के लिए काफी एहम योगदान देते हैं इसके अलावा रूस ने फ्रेंट लाइन में तैनात युकरेनी सैनिकों को भी अपना शिकार बनाया है इसी वज़ा से युकरेन अपने पश्चमी सहयोगी देशों से ज्यादा से ज्यादा एर डिफेंस सिस्टम की गुहार लगा रहा है राश्पती जेलेंस की खुद कह रहे हैं कि उनके देश के पास महतवपून सप्लाई खाली होती जा रही है ऐसा दावा है कि रूस ने भी पिछले कुछ समय से जंगी मैदान में अपनी रणनीती बदली है माना जा रहा है कि कुछ रूसी हमले शेहरी इलाकों के जंजीवन को अस्ट वेस्ट करने के मकसद से किये गए तो वहीं रूस अब युक्रेन के उन चुनिंदा इलाकों पर बड़े पैमाने पर बंबारी कर रहा है जो युक्रेनी एर डिफेंस और पश्चमी मिसाइलों को ध्वस्त करता है दावा है कि रूस ने क्रूज, बेलेस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाइलों समेथ बड़े और ज्यादा खतरनाक हतियारों को फायर कर अपनी रणनीती में सुधार किया है और युक्रेन पर जबरदस्त दवाव बनाने में काम्याब भी रहा है बताया तो ये भी जा रहा है कि युक्रेन को गुमरा करने और उस पर हावी होने के लिए रूस हमलावा ड्रोन्स लॉंच करता है और इसके ठीक बात सटीक लक्चों को भेदने वाली मिसाइले दाग कर तबाही मचा देता है युक्रेन अब इस युद्ध में पूरी तरह से अमेरिकी मदद के भरोसेटिका हुआ है जो इस युद्ध का और युक्रेन का भविश्य तैकर सकता है बता दे कि लंबी सियासी खीश्तान के बाद अमेरिकी संसद ने युक्रेन के लिए 61 अरब डॉलर की साहता पैकेज को मनजूरी मिली थी इसके एक हिस्से के रूप में अमेरिका ने एर डिफेंस मिसाइलों की खेब पहले ही भेज़ दी थी हाला की युक्रेन के एर डिफेंस सिस्टम को मजबूत करने के लिए जरूरी हतियार आने में अभी भी कही महिने लग सकते हैं जिसकी ताग काफी समय से युक्रेन और उसकी सेनाय लगाए बैठी है